Once again welcome to another video. मैं हूं Doctor Pk Vaidya, स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज जानेंगे Amavatari Ras ke fayde, प्रयोग करने का सही तरीका, किन किन बीमारियों में प्रयोग करना है, कौन से घटक द्रव्यों को प्रयोग करके ये औषधि तैयार की गई है, यह औषधि आपको कहाँ से मिलेगी, कितने रुपए में मिलेगी, A to Z complete information इस वीडियो में दूंगा। चैनल पे आए हुए अगर आप नए मेहमान हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही यूजफुल ज्ञानवर्धक वीडियोस देखने के लिए। Amavatari Ras, Amavatari Ras जो है वातजन्य जितने भी विकार हैं, खास करके जो है आपके जोड़ों में दर्द है, यूरिक एसिड बढ़ा हुआ, आर्थराइटिस की समस्या है, गठिया रोग आपको हो गया है, नहीं ठीक हो रहा है, आपके घुटनों में सूजन आ गई है, पैर के तलवों में जलन बनी रहती है, तमाम प्रकार की समस्याएं हैं, शरीर के अंग अंग में जोड़ों जोड़ों में दर्द हो रहा है, इन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए Amavatari Ras जो है आप वैद्यनाथ का ले सकते हैं। वैद्यनाथ की आयुर्वेदिक औषधियाँ जो है क्लासिकल Ayurvedic Medicine होती हैं, इसका जो है प्रयोग करके हमने अपने मरीजों पे काफ़ी अच्छा रिजल्ट प्राप्त किया है। अब बात करेंगे इसमें जो प्रयोग किए गए घटक द्रव्य हैं वो क्या-क्या हैं। तो इसमें जो पहला घटक द्रव्य प्रयोग किया गया है शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, आंवला, हरड़, बहेड़, चित्रक मूल की छाल, शुद्ध गुग्गुल और अरंडी का तेल। ये सारे जो घटक द्रव्य हैं, आठ प्रकार के घटक द्रव्यों को मिला के Amavatari Ras जो है तैयार किया गया है। इसको प्रयोग करना है सुबह और शाम एक एक टेबलेट की मात्रा आपको सुबह शाम लेना है। अगर आपकी उम्र 18 साल के ऊपर है तभी आप इस औषधि को प्रयोग करें। यदि आपकी उम्र 18 साल से कम है तो आप अपने नज़दीकी वैद्य या हकीम या Doctor से मिलके आप इस औषधि को चालू कर सकते हैं। और इस औषधि को जो है प्रयोग करने का से जो है कोई साइड इफ़ेक्ट आज तक नहीं देखा गया है। लेकिन इसमें जो है परहेज कुछ होता है, जिससे अगर आपको वातजन्य विकार है तो वात चीज़ें जैसे आपके जो शरीर में वात बढ़ाने का कार्य करते हैं वो चीज़ें नहीं लेना है। जैसे उड़द की दाल है, मटर की दाल है, राजमा है, चुकंदर है, ये सारी चीज़ें जो है आपको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इससे जो है आपके शरीर में वात की वृद्धि होगी और आपको जो है दवा जो है बहुत देर में काम करेगी। इस दवा को जब आप प्रयोग करेंगे तो कम से कम आपको पंद्रह दिन में जो है धीरे-धीरे करके आपको रिजल्ट दिखाएगी। तुरंत दवा लाभ आपको नहीं दिखाती है, क्योंकि ये आयुर्वेदिक औषधि है, सात दिन तो लग ही जाते हैं आपको रिजल्ट आने में।
लेकिन अगर आप लगातार इस औषधि को एक माह से पैंतालीस दिन तक प्रयोग करते हैं तो ये आपकी जो समस्याएं हैं वो धीरे धीरे करके ठीक होने लगती हैं। तो और इसमें परहेज है कि आप ये वात चीज़ें मैंने जो बताई हैं कि वात बढ़ाने वाली चीज़ें ना प्रयोग करें। उसके बाद जो है खट्टी मीठी चीज़ें, दही का सेवन कम करें, तो इससे जो है, और रात में दूध को जो है आप ना ग्रहण करें, ये भी आपके लिए जो है वात प्रकृतिगत कर देता है, तो वात जो है बढ़ता है, इससे आपको जो है समस्या होती है। वात की जो समस्या है ये पूरे शरीर में होती है, क्योंकि मानव के शरीर में जो है वात, पित्त और कफ तीन चीज़ें ही जो है इनबैलेंस होने के कारण जो है उसको नाना प्रकार की व्याधियाँ घेर लेती हैं। तो वात से अस्सी प्रकार की व्याधियाँ होती हैं। अब वात से अस्सी प्रकार की व्याधियाँ हैं, उसी में से जो है आपका जो है जोड़ों का दर्द है, गठिया रोग है, आर्थराइटिस है, ये भी है। तो इसको जो है ख़त्म करने के लिए, आप दूर करने के लिए Amavatari Ras प्रयोग करके जो है काफ़ी हद तक निदान प्राप्त कर सकते हैं। और इसके साथ जो है आपको कुछ सहायक औषधियाँ भी आपको लेनी चाहिए। और उस आपको अपने पैरों में जो है अगर आपको ज़्यादा सूजन बनी रहती है तो शाम के समय और सुबह दो बार जो है तिल के तेल से अगर आप मसाज करते हैं तब भी आपको जो है काफ़ी फ़ायदा होता है। क्योंकि वात में जो है, वात की जो व्याधियाँ होती हैं इसमें जो है और मसाज जो होता है आपकी शरीर की पूरी शरीर का जो है मसाज, जिसमें आप तेल से पूरे शरीर की मालिश करते हैं, तो इससे भी काफ़ी हद तक फ़ायदा होता है। ये बहुत ख़तरनाक होता है वात रोग जो है, इसको अगर आप समय से इसका अनदेखा करते हैं, नहीं ध्यान देते हैं, तो आपको जो है जो घुटनों में लिगमेंट होता है, घुटनों में जिसे आम भाषा में ग्रीस लोग कह देते हैं देहाती में, वो भी जो है सूख जाता है, जिससे कट कट की आवाज़ आने लगती है। तो इसके लिए Amavatari Ras प्रयोग करके आप अपनी इस बीमारी को काफ़ी हद तक ठीक कर सकते हैं। Amavatari Ras का प्रयोग निरापद है, किसी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो प्रयोग करें Amavatari Ras और स्वस्थ रहें, तंदुरुस्त रहें। Wish you well, thank you.